नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर राहुल कुमार अपने YouTube channel civil engineering point में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का मेरा जो पॉइंट होने वाला है वो होने वाला है यूनिट कन्वर्जन, जो वॉल्यूम के बारे में है। इससे पहले हम आपको एरिया और लेंथ का कन्वर्जन कैसे होता है वो सब बता चुके हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरा आप चैनल को देखिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लीज़ कर लीजिए थोड़ा, और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक का बटन दबा दीजिएगा ताकि आपको मेरे वीडियो को सपोर्ट मिले और आपको भी मिले। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ही भी दबा दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पॉइंट। देखिए, इस पॉइंट को बताने के पीछे मेरा मेरा मेन रीज़न ये है कि इसका ज़्यादातर उपयोग आपको साइट पर क्वांटिटी सीमेंट का, गिट्टी का या फिर मिट्टी का, बालू, sand का, ये सब का निकालने में aggregate का बहुत हेल्प आएगा, क्योंकि ज़्यादातर इसका cubic feet और cubic metre में ही निकाला जाता है। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि अच्छा से समझ आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पहला मेरा पॉइंट है वो है एक cubic metre equal to एक हज़ार लीटर। मतलब अगर आपके पास कोई एक cubic metre आपको बोलता है तो समझ लेना है कि उसमें एक हज़ार लीटर कोई भी मात्रा उसमें आने वाली है। जैसे एक cubic metre का पानी का टंकी हो या गैलन हो, जो भी हो, उसमें एक हज़ार लीटर आएगा। सेकंड है एक cubic metre इक्वल टू, अगर इसको एक cubic metre को फुट में चेंज करते हैं, cubic foot में, तो वो होता है एक cubic metre इक्वल टू बराबर पैंतीस point three one four cubic foot. जैसे आपको कोई बोलता है कि एक cubic metre मेरे को सामान चाहिए, सीमेंट सीमेंट या sand या aggregate या बालू गिट्टी कुछ भी, तो एक cubic metre मतलब आपको समझ जाना है कि thirty five point three one four cubic foot बोल रहा है। कंफ्यूज नहीं होना है, करे हम तो cubic foot में लाए हैं, अब इसको cubic metre में कैसे करके दें, तो उतना घबराना नहीं है। आपको तुरंत एक cubic metre है तो उससे आपको थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर लेना है, तो जितना भी आपको क्यूबिक फीट चाहिए वो आ जाएगा। मान लेते हैं दो cubic metre आपको बोल दिया, तो आप thirty five point three one four से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका seventy point six two eight आएगा। तो इससे आप किसी का भी निकाल सकते हैं। अगला है एक cubic metre बराबर, अगर एक cubic metre को cubic yard में चेंज करेंगे तो एक cubic metre में होता है आपका one point three zero eight cubic yard. ये भी एक आपका साइट पर यूज होने वाला बहुत ही महत्वपूर्ण कन्वर्जन यूनिट का पैमाना है। इसको भी बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में यूज ज़्यादातर किया जाता है, बड़े बड़े साइट को देखने के लिए, बड़े बड़े मीट्रिक टन को मापने के लिए बड़े बड़े मीट्रिक टन नहीं बोले तो मतलब बड़े बड़े क्वांटिटीज़ को मापने के लिए। अगला है मेरा वन, आप cubic foot में चलते हैं, ये मेरा हो गया आपका cubic metre, ये होने वाला है cubic foot. एक cubic foot में आपका, अगर एक cubic foot में कोई पूछता है, आप तो एक cubic metre का बता दिए कितना होता है। अब आपको कोई पूछ दिया एक cubic foot का, तो एक cubic foot में आपका होता है अट्ठाईस point three one six litre. मतलब एक cubic foot आपसे कोई बोलता है तो समझ जाना उसमें अट्ठाईस पॉइंट थ्री भी बोल सकते हैं लीटर आएगा, कोई भी लिक्विड हो या कुछ भी हो। अगला है मेरा, अगर आपको एक क्यूबिक फीट को cubic metre में चेंज करना हो तो क्या होगा, देखिए एक cubic foot बराबर zero point zero two eight three cubic metre, मतलब एक cubic feet को cubic metre में चेंज करना होगा तो मेरा ये आएगा। अगला है, अगर एक cubic foot को cubic yard में चेंज करना हो तो मेरा होगा एक cubic yard में zero point zero three seven cubic yard, जरूर याद रखिएगा दोस्तों। और मेरा अगला देखते हैं यार्ड को कन्वर्ट कैसे करते हैं। अगर आपसे बोलता है एक cubic yard में कितना लीटर होगा, तो अगर आपसे एक cubic yard बोले तो उसमें होगा सात सौ चौंसठ पॉइंट पाँच पाँच चार लीटर, मतलब एक cubic yard equal to seven six four point five five four litre, ये मेरा आता है। अगला है मेरा एक cubic yard को अगर आपको cubic metre में चेंज करना हो तो एक cubic yard को cubic metre में चेंज करने के लिए एक cubic yard में होता है zero point seven six four cubic metre. अगर एक cubic yard को cubic foot में चेंज करना हो तो क्या क्या करेंगे, कितना होता है, तो एक cubic yard बराबर सत्ताईस पॉइंट सत्ताईस केवल सत्ताईस cubic foot, मतलब एक cubic yard में सत्ताईस cubic foot. दोस्तों ऐसे ही आपके लिए हम महत्वपूर्ण वीडियो लाते रहेंगे। आप मेरे चैनल को तो थोड़ा देखिए सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपके लिए ये जानकारी महत्वपूर्ण है तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग। एक अगले वीडियो में आपको हम मेजरिंग टेप के ऊपर बताएंगे उसको रीडिंग कैसे करना, पढ़ते कैसे हैं। और चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए, और लाइक शेयर सब्सक्राइब और बेल आइकन भी दबा दीजिए, इससे आपको मेरे वीडियो मिलते रहेंगे टाइम टाइम पे रेगुलरली। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं एक नए अगले वीडियो में नए एनर्जी के साथ, नए उत्साह के साथ। तब तक आप अपने और अपनों का ख्याल रखें। हाँ, एक बात और, आप हमें कमेंट करके बताएं कि हम किस टॉपिक पर आपके लिए वीडियो लाएं जो आपके लिए यूजफुल हो। हम ज़रूर कोशिश करेंगे वैसा वीडियो लाने के लिए। ठीक है दोस्तों, चलते हैं। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।